शादी हो या फिर कोई भी फंक्शन हो, रायता के बिना हमारा खाना बिल्कुल अधूरा लगता है, क्योंकि रायते हमारे खाने का टेस्ट दुगना बढ़ा देता है, ये हम सब जानते हैं। और ऐसे भी ये बहुत ही हेल्दी होता है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, ये भी हम सब जानते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कद्दू का रायता, वो भी बहुत ही कम समय में। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। कद्दू का रायता बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ एक छोटे साइज़ का कद्दू गोल वाला। आपके पास जैसा कद्दू हो आप वो ले सकते हैं। कद्दू को कोई कोई लौकी भी बोलते हैं, बट मैं कद्दू बोलती हूँ। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि रायते में मैं क्या-क्या डालने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं ली हूँ 200 ग्राम अमूल का दही। आपके पास जमा हुआ दही हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी अजवाइन, मंगरेल। और हमें रायते में काला वाला राय जो होता है ना, वो हमें डालना है। आपके पास अगर छोटा दाना वाला जो राई रहता है ना, आप वो भी डाल सकते हो। और उसके बाद हम डालेंगे अदरक और हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया, फ्रेश धनिया का पत्ता। तो चलिए रायता बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कद्दू को काटेंगे। तो यहाँ पे जो डंटी है ना, तो इस साइड से हम इतना काट देंगे और नीचे साइड से भी हमें काट लेना है। तो दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा हमें कट करके हटा देना है। और उसके बाद फिर हम कटर से इसे छील लेंगे। जितना भी इसका छिलका है हम इसे छील कर हटा देंगे। तो चलिए पहले मैं इसे छील लेती हूँ। तो यहाँ पे कद्दू छिला चुका है और उसके बाद मैं इसे फ्रेश पानी से धो दी। अच्छे से हमें इसे धो लेना है और उसके बाद मैं कद्दू को कट करूँगी। तो मैं कद्दू को काट कर रायता बनाऊँगी छोटे-छोटे टुकड़े करके। आप चाहो तो कद्दू कस भी कर सकते हो। और ध्यान रखिएगा, हमें कद्दू जो हम काटेंगे ना, उसमें हमें बीज नहीं डालना है। जितने भी बीज है ना, सारे बीज को हम निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम बीज को निकाल देंगे। उसके बाद हम कद्दू को कट करेंगे। तो सारे बीज को हमें पहले निकाल लेना है और इस तरीके से कट करना है। इस तरीके से ना, पता है गांव में काटा जाता है। मैं अपनी मम्मी दादी से इस तरीके से काटने के लिए सीखी थी।
तो हमें कट कर लेना है छोटे-छोटे टुकड़े में। तो इस तरीके से अगर आप काटेगा ना तो जल्दी से कद्दू कट जाता है, और अगर आप छोटे-छोटे टुकड़े करके काटिएगा तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, और आप ऐसे काटिएगा तो फटाफट से कट जाएगा। और देख सकते हैं अब मैं कद्दू कट कर चुकी हूँ छोटे-छोटे टुकड़े, और मैं इसे सबसे पहले पानी में उबालूंगी। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई में पानी उबलने के लिए गैस पे चढ़ा दी थी, और अगर पानी में उबाल आ चुका है अच्छे से तो आप कटा हुआ कद्दू इसमें डाल दें और एक बार इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। मैं नमक इसमें एक ही बार डालती हूँ जब कद्दू को उबालती रहती हूँ। नमक डालने के बाद इसे एक बार मिला दें। तो मैं नमक पहले इसलिए डालती हूँ क्योंकि अच्छे से कद्दू में एब्जॉर्ब कर लेता भी है और जल्दी से कद्दू पक भी जाता है। तो इसे हम सात से आठ मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम करके। अगर आप कुकर पे पकाएंगे तो दो सीटी लगाइएगा। तो जब तक कद्दू उबलेगा तब तक मैं इधर राय जो है ना, काला वाला राय, उसको हम कूट लेंगे इस तरीके से। आप चाहो तो मिक्सर में भी इसे दरदरा पीस सकते हो, लेकिन ये खल में भी बहुत ही अच्छे से कुटा जाता है, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। ये देखिए, अब मैं राय को इसमें कूट ली हूँ और राय को निकाल लूँगी। उसके बाद मैं इसमें अदरक को कूट लूँगी। उसके बाद जो भी हरी मिर्च, धनिया पत्ता है, सारे को हम कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे कट करके रखा है। और अब हम एक बार कद्दू को देख लेते हैं कि पका है या नहीं। तो थोड़ा टाइम ये और पकेगा। तो इसे हमें ढक कर बिल्कुल भी नहीं पकाना है, नहीं तो ये फटा-फटा हो जाता है। और अब दो से तीन मिनट और मैं पकाई और ये बहुत ही अच्छे से अब पक चुका है, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है। तो अब हमें गैस को ऑफ कर देना है और उसके बाद हम इसे दूसरे बर्तन में छान लेंगे। तो एक बर्तन हमें नीचे रखना है, उसके ऊपर से हमें जाली वाला एक थाली लेना है या फिर कोई भी छन्नी, और इसे हम छान लेंगे इस तरीके से। और दो से तीन मिनट के लिए इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इस तरीके से आप प्रेस कर कर के जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी रहेगा वो निकल जाएगा। और इसे दाबने के बाद हम दो से तीन मिनट तक रख देंगे ठंडा होने के लिए थोड़ा सा। और उसके बाद हम इसमें जो भी मसाला है इसमें डालेंगे। तो यहाँ पे अब ये ठंडा हो चुका है, तो इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक बोल ली हूँ और इसमें मैं उबला हुआ कद्दू डालूंगी और इसी में मैं रायता तैयार करूँगी। तो पहले हमें इसमें कद्दू को डाल लेना है और उसके बाद जो भी हमने मसाला बनाया है वो सारा हम इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ कूटा हुआ राय।
तो हर तरफ से डाल लें। और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी अजवाइन मंगरेल। तो जितना इसमें ज़रूरत है उतना ही डालें, बाकी आप रहने दें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा डाली और थोड़ा सा रख दी। और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च कटा हुआ और फिर फ्रेश धनिया और इसके बाद कुटा हुआ अदरक और एक चम्मच, छोटा चम्मच से काली मिर्च पाउडर। और उसके बाद इन सारे मसाले को हम इस तरीके से मिला लेंगे अच्छे से। तो पहले हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। तो यहाँ पे मैं 200 ग्राम दही ली हूँ, बट थोड़ा सा मैं इसमें रख लूँगी और उसके बाद सारा जो भी दही है मैं इसमें डाल दूँगी। और दही को डालने के बाद अच्छे से इसे मिला लेंगे। तो सारा कुछ डाल के मिलाने के बाद अब मज़ेदार चटपटा सा कद्दू का रायता बनके तैयार है। जैसा कि आप सब देख रहे हैं, ये दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो आप इसे सर्व कर सकते हैं पूरी, पराठा, चावल, रोटी, कोई भी खाने के साथ आप रायता ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और ये हेल्दी भी होता है। तो मैं यहाँ पे एक प्लेट में इसे सर्व की हूँ और इसके ऊपर से मैं कस्तूरी लाल मिर्च पाउडर डाली, क्योंकि ये और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखे, और थोड़ा सा फ्रेश धनिया का टुकड़ा डाली। ये देखिए, और अब ये दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। जितना मज़ेदार ये दिखने में लग रहा है ना, उससे भी कई गुना ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगता है। तो उम्मीद करती हूँ कि कद्दू के रायते का रेसिपी आप लोगों को पसंद आया हो। तो अगर आपको कद्दू के रायते का रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो भी मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.